राश्ट्रिय स्वहम सेवक संग यानी RSS ने भारती जनता पार्टी से मदभेद की खबरों को खारच कर दिया है। बीजबी ने से भ्रहम पैदा करने की कोशिश करार दिया। संग की सूत्रों ने ये भी माने से इंकार कर दिया कि लोकसभा चुनाव को लेकर मोहन भागवत की आलोचनात्मक ठिपणिया बीजबी को निशाना बना कर की गए। संग से जुड़े सूत्रों ने कहा कि RSSS और बीजबी की बीच कोई दरार नहीं है। दरसल विपक्षी नेताओ का दावा है कि भागवत की टिपणि लोकसभा चुनाव में उमीद के मताबिक प्रदर्शन नहीं करने के बाद। पूर्ण घटना का संदर्व होना लाजमी है लेकिन इसका गलत मतलब निकाला गया और भ्रहम पैदा करने के लिए से संदर्व से बाहर ले जाया गया। उनके हैंकारी वाले टिपणि कभी भी प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी या बीजबी के किसी नेता के खिलाफ नहीं थी। बतादे के इपने भाषन में भागवत ने मरणपूर में एक साल बाद भी शांती बहालना होने पर चेंता जोताई थी। शाद भागवत RSS की पूर्व प्रदाधिकारी को मरणपूर जाने के लिए राजी कर सके। उन्होंने कहा था जिस पार्टी ने भगवान राम की भक्ती की लेकिन आहिंकारी हो गई उसे 241 पर रोग दिया गया। हलाकि वो सबसे बड़ी पाटी बनी जिन लोगों का राम में कोई विश्वास नहीं था उन्हें एक साथ 234 पर रोग दिया। उनका इशारा इंडिया गडवंधन की ओर था जिससे इस चुनाओ में 234 सीट मिली। RSS की कपदाधिकारी ने साफ तोर पर कहा कि कुमार की निजी राय है और ये संगटन के विचार को प्रतिविंबित नहीं करती। सूत्री ने इस बात को भी खारज कर दिया कि RSS इस बार BGP के समर्थन में उस तरह से चुनाओ प्रक्रिया में शामिल नहीं था जिस तरह से वो पहले रहा है। कहा गया RSS इस प्रचार नहीं करता लेकिन लोगों में जागरुकता पैदा करता है और उसने चुनाओ के दौरान अपना काम किया। पुरो देश में हमने लाखों सभाई की। अकेले दिल्ली में हमने एक लाख से आधे एक छोटे समूहों की बैठक की। मीटा रिपोर्ट्स की मताबिक RSS और BGP सहित उसके सयोगी संगठनों की तीन देवसी वार्षिक समन्वे बैठक केरल की बलकर जिले में कत्ती सगस से शुरू होगी। इस मेटिक में BGP अध्यक्ष समेथ पार्टी के वरिष्ट नेताओं के शामिल होने की उमीद है।